बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में इस बार कई बाहुबलियों ने अपनी किस्मत आजमाई थी। आइए जानते हैं बिहार के 5 बाहुबलियों का चुनाव में क्या हाल रहा। फिर से जीते मोकामा के छोटे सरकार। एके सैंतालीस और हैंड ग्रेनेड की घर से बरामदगी के केस में जेल की सजा काट रहे Anant Singh ने मोकामा से फिर जीत का परचम लहरा दिया। ये बिहार के वो चर्चित बाहुबली हैं जिनका सहारा कभी nitish kumar को भी लेना पड़ा था। उसके बाद लालू ने सियासत में इन्हें नीतीश से दूर कर दिया। लेकिन संयोग देखिए कि उन्हीं लालू के बैड एलिमेंट बेटे तेजस्वी की नजर में गुड एलिमेंट बन गए और आरजेडी के Anant Singh को मोकामा का टिकट मिल गया। और अपने समर्थकों के बीच छोटे सरकार के नाम से मशहूर Anant Singh पांचवी बार विधानसभा पहुंच गए। हालांकि इनमें से 2 बार वो जेल के अंदर रहकर ही जीते हैं। दानापुर में बाहुबली रीतलाल की जीत। जेल में रहते ही Ritlal Yadav लालू तेजस्वी की आरजेडी से विधान पार्षद निर्वाचित हुए थे। कई बार तो ये बाहुबली दानापुर से विधानसभा चुनाव लड़ते लड़ते रह गया। 3 महीने पहले ही रीतलाल को जमानत मिली और वो जेल से बाहर आए। दानापुर से 4 बार से विधायक आशा सिन्हा को करीब 16,000 वोटों से हराकर ये बाहुबली विधान परिषद के बाद अब विधानसभा पहुंच गया है। इनका भी एक संयोग है कि बीजेपी की जिन आशा सिन्हा को Ritlal Yadav ने हराया, उनके पति और बीजेपी के दिवंगत नेता सत्यनारायण सिन्हा के हत्या का आरोप भी Ritlal Yadav पर है। बाहुबली बोगो का हो गया पत्ता साफ। जेडीयू के टिकट पर बेगूसराय की मटिहानी से खड़े हुए नरेंद्र सिंह उर्फ Bogo Singh को हार का स्वाद चखना पड़ा। Bogo Singh अपनी ही सरकार में अफसरों पर भड़कने से नहीं हिचकिचाते थे और कोरोना काल में तो उन्हें कफन चोर तक कह दिया था। मटिहानी सीट से Bogo Singh साल 2005 से ही विधानसभा चुनाव जीतते आ रहे थे। 2005 में बाहुबली Bogo Singh निर्दलीय चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचे थे, जबकि साल 2010 के चुनाव में वो जेडीयू के टिकट पर जीतकर विधानसभा पहुंचे। लेकिन इस चुनाव में चिराग ने उनकी गद्दी में आग लगा दी। मटिहानी में एलजेपी के राजकुमार सिंह ने उन्हें मात्र 65 वोटों से हरा दिया। जेडीयू का बाहुबली अमरेंद्र भी जीता चुनाव। बिहार विधानसभा चुनाव में गोपालगंज की कुचायकोट से 4 बार से जेडीयू के Amrendra Pandey उर्फ पप्पू पांडे विधायक हैं। इस चुनाव में उन्होंने अपने प्रतिद्वंद्वी कांग्रेस के काली पांडे को 20,753 वोटों से हरा दिया। अमरेंद्र पर गोपालगंज ट्रिपल मर्डर केस में शामिल होने का आरोप है।
कहा जाता है कि वारदात को अमरेंद्र के इशारे पर ही अंजाम दिया गया था। 25 मई की रात गोपालगंज के हथुआ थाना अंतर्गत रूपंचक गांव में आरजेडी नेता के घर घुसकर अपराधियों ने जेपी यादव समेत उनके चार परिजनों को गोलियों से भून डाला था। लेकिन इस वारदात को लेकर खूब राजनीति होने के बावजूद अमरेंद्र इस सीट से जीतने में कामयाब रहे। कांग्रेस के सिद्धार्थ भी जीते चुनाव। पटना की बिक्रम सीट से कांग्रेस के सिद्धार्थ भी चुनाव जीतकर दूसरी बार विधानसभा पहुंच गए हैं। इन्हें भी बाहुबली कहा जा सकता है। सिद्धार्थ पर चार आपराधिक मामले दर्ज हैं। पहली बार विधायक बनने के बाद ही इन पर एक लड़की को भगा ले जाने का आरोप लगा था, लेकिन बाद में विधायक सिद्धार्थ अपने ड्राइवर और लड़की के साथ थाने पहुंच गए थे और इनके ड्राइवर ने जुर्म अपने सिर ले लिया था। nbt ऑनलाइन की रिपोर्ट।